साथियों राष्टी पिछडा वर्ग मौर्चा के माध्यम से जाती आधारिद गिंती यो मोविसी की जाती आधारिद गिंती को लेकर जो केंदर सरकार ने सुप्रिम कोर्ट में हलपनामा दिया करके यह कहा है जाती आधारित गिंती और OBC की जाती आधारित गिंती नहीं करें इसके खिलाप में तीन किर Сी काले कानूनों के विरोध में इबियम में जो लगातार चुनाओं में घोटाले हो रहे हैं उसके बिरोध में, बड़े पैमाने पर सरकार द्वारा निजी करण किया जा रहा है, मगर निजी करण के माध्यम से SCST OBC का रिजर्वेशन खतम हो रहा है, तो निजी छेत्रों में भी SCST OBC को रिजर्वेशन लागू किया जाई, इस मुद्दे को ले करके, पुरानी पेंशन इसकीम को बहाल करने को ले करके, और NRC, CEA, NPR और NRC के बिरोध में, पाच चरणों में आंदोलन घोशित किया गया था, जिसमें पहला चरण 15 अक्टूबर 2021 को राष्टी अस्थर पर पूरे भारत से महामहिम राष्ट पती को ग्यापन भेजा गया, और दूसरे चरण में 29 अक्टूबर 2021 को राष्टी अस्थर पे 555 जिला मुख्यालेंपर धरना प्रदर्शन करते हुए, महामहिम राश्टपती को ग्यापन भेजने का कारिकरम किया गया दो चरणों का अंदोलन सफलता पूर्बक संपन होने के बाद में अभी तीसरे चरण का अंदोलन 12 नौंबर 2021 को है जिसमें आल इंडिया की 5000 तहसीलों पर धर्ना प्रदर्शन करके पुना महामहिम राश्टपती महोदे को ग्यापन प्रेशित किया जाएगा और चोथे चरण में 25 नौंबर 2021 को पूरे आल इंडिया की 5000 तहसीलों में रैली प्रदर्शन किया जाएगा और रैली प्रदर्शन के बाद में जेल भरो आंदोलन किया जाएगा और पांचवे चरण में 10 दिसंबर को भारत बंद किया जाएगा तो ये SC, ST, OBC और माइनार्टी के हक अधिकारों के लिए राश्टिय पिछड़ावर्ग मोर्चा के माध्यम से ये बड़ा आंदोलन घोसित किया गया है तो देश भर में जो राश्टिय पिछड़ावर्ग मोर्चा के कारिकरता हैं पदाधिकारी है सुपचिंतक है उनको और इस अंदोलन को बहुजन करांती मोर्चा के राश्टिय संजोज़क और बामसेभ भारत मुक्ति मोर्चा के राश्टिय अध्यच माननी ओमन मेश्राम साहब ने भी समर्थन किया है तो बामसेभ भारत मुक्ति मोर्चा और बहुजन करांती मोर्चा के सब भी कारिकरता हो पदाधिकारियों और सुपचिंतकों से भी और इसी के साथ तमाम जो पिछड़े बर्क के लोग हैं सिडियूल कास्ट के लोग हैं सिडियूल ट्राइप के लोग हैं माइनार्टीज के जो लोग हैं उन सभी लोगों से ये अपील करना चाहते हैं कि अभी जो तीसरे चरण का आंदोलन और चोथे चरण का आंदोलन और इन मुद्दों को ले करके सरकार को जुकाया जा सके